आईपीएल के इतिहास का सबसे बड़ा टोटल बहुत मुश्किल था मुंबई इंडियंस के लिए ये चेज करना। शायद अगर टिम डेविड पांड्या थोड़ी सी ज्यादा बेहतर क्रिकेट खेलते तो मैच आपको और ज्यादा क्लोज जाता नजर आता, लेकिन कभी भी आसान नहीं था 277 चेज करना। समझ नहीं आई कि ये ओडीआई मैच था, टी ट्वेंटी मैच था, रावलपिंडी में मैच हो रहा था या हैदराबाद में। <laughs> बड़ा मजा आने वाला है आगे आईपीएल में हैदराबाद के अंदर। हमने अभी वर्ल्ड कप में भी देखा कि हैदराबाद में बड़ी अच्छी विकेट्स बनी थी, तो मजा आएगा इस आईपीएल में आगे जाके हैदराबाद के अंदर मैचेस देखने का। हैदराबाद की बैटिंग से अगर आप शुरुआत करें, ट्रेविस हेड से आप ले लें, मतलब मार्करम ले लें, क्लासन ले लें, अभिषेक ले लें, किसी ने कोई कमी नहीं छोड़ी। शायद 277 तक हैदराबाद ना जाती अगर हार्दिक पांड्या थोड़ी सी बेहतर कप्तानी करते। मैं ये नहीं कह रहा कि बहुत बड़ा टोटल ना लगता, लेकिन बॉस जसप्रीत बुमराह को बचाया गया आखिर वाले ओवर्स के लिए। 12 ओवर्स के बाद बड़े रन पड़ गए। आपको जसप्रीत को बहुत पहले लेके आ जाना चाहिए था। अगेन मैं ये नहीं कह रहा कि जसप्रीत अगर पहले बॉल, बॉल डालने आ जाता तो शायद इतना टोटल ना होता, लेकिन चांसेस बड़े हाई थे, क्योंकि आपने देखा कि सबसे बेहतर बॉलिंग भी जसप्रीत बुमराह ने ही की है। और जितने पक्के यॉर्कर जिस गति से जसप्रीत बुमराह डालते हैं, मेरा ख्याल है कि शायद उतना मोमेंटम ना बनता। फिर आखिर में आपके सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस्ड बॉलर पीयूष चावला पे ट्रस्ट ना करना और एक युवा खिलाड़ी पे ट्रस्ट कर लेना, वो, वो भी समझ नहीं आया। तो बड़ी ज्यादा गलतियां थी मुंबई इंडियंस की तरफ से इस मैच में, हार्दिक पांड्या की तरफ से कुछ बहुत ज्यादा डिफरेंट करने की कोशिश कर रहे थे। क्रिकेट में आप कभी-कभी डिफरेंट चीजें करते हैं, लेकिन क्रिकेट बड़ी सिंपल गेम है। जब आप कुछ मुश्किल सिचुएशन में फंस जाते हैं ना, आपको कुछ समझ नहीं आती, तो आप सिर्फ अपनी बेसिक्स को हिट करें, कामयाबी आपको मिलेगी। मतलब आप बहुत बड़ा टारगेट चेस कर रहे हैं, अगर required run rate, you see the ball, you hit the ball, आप टारगेट के पास जाते जाएंगे, बजाय इसके कि आप ज्यादा कुछ सोचें। अब मिसाल के तौर पे आपको विराट कोहली की एक एग्जांपल देता हूं। विराट कोहली जब टारगेट चेस कर रहे थे, आई थिंक श्रीलंका वाले मैच की बात ही है ना ये, 2000, uh, uh, जो एडिलेड में ट्राई सीरीज थी, उसी मैच की शायद ये बात है कि बहुत बड़ा टोटल इंडिया को मिल गया, तो विराट ने उसको टोटल को तोड़ लिया कि मैंने इसको दो टी ट्वेंटी मैचेस समझ के खेलना है, 20 ओवर्स में मैंने इतना करना है, 20 ओवर में इतना करना है। तो it's all about calculation in your mind. और जब मुंबई इंडियंस बैटिंग करने आई है, जिस तरह की शुरुआत Rohit शर्मा और ईशान किशन ने कर दी थी, बहुत मज़ा आया था मैच देखने का। मतलब पहले 10-15 मिनट के लिए बड़ा मज़ा आया मैच देखने का कि यार मुंबई मैच में है, लेकिन उसके बाद जो तिलक वर्मा ने जो इनिंग्स खेली है, मैं वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। मतलब मुझे लगा था कि यार Rohit और ईशान चले गए, अब ये मैच बिल्कुल ही साइड पे हो जाएगा। लेकिन मुझे मार्करम और क्लासन से ज़्यादा खुशी तिलक की बैटिंग की है। हालांकि मुंबई मैच हारी है, लेकिन जब आपका लोकल प्लेयर रन्स करता है मुझे उसकी खुशी है, क्योंकि वो आपका अपना है, वो आपके देश के, आपके मुल्क के, आपके कंट्री के काम आएगा उसका टैलेंट। तो आपके अपने प्लेयर के रन्स करना वो बड़ी खुशी है। तो मैच में काफ़ी हद तक बना के रखा तिलक ने, और उसके बाद मेरा ख्याल है ये मैच थोड़ा सा और ज़्यादा क्लोज हो सकता था अगर टिम डेविड इस मैच में भी कुछ नहीं कर पाए। मुंबई इंडियंस दो मैच हार चुकी है, अब उनको एक साइकोलॉजिकल हिट आएगा कि हम दो मैच हार गए हैं। और बाय the way आज आपको पता है Hardik Pandya जब आज भी जब Hyderabad में ग्राउंड में आए तो बू हुई। आज भी जब वो ग्राउंड में आए तो Rohit Rohit के नारे लगे, और ये सारे india में होना है, ये वानखेड़े में तो बहुत ज्यादा होना है। और ये चीज पता नहीं हार्दिक का पीछा कब छोड़ेगी, टाइम लगेगा, क्योंकि डीप इनसाइड वो खुद भी जानते हैं कि उन्होंने एक बड़ा अजीब डिसीजन किया है। और मतलब सलाम पेश करता हूं मैं उनकी मैनेजमेंट को जिन्होंने इतना बोंगा डिसीजन लिया है। Rohit शर्मा शायद अपनी ज़िंदगी की आखिरी IPL खेल रहे हैं, चुप करके कप्तानी शिफ्ट करते, हैंडओवर करते, ट्रांसफर करते, फैंस भी खुश, आप भी खुश, सब सब खुश। Hardik Pandya कोई छोटा खिलाड़ी नहीं है, बड़ा खिलाड़ी है। और अगेन वो जो एमसीजी वाली विराट कोहली की नॉक थी, वो विराट को जितनी आप चर्चा विराट की करते हैं उतनी ही आप Hardik Pandya की भी आपको करनी चाहिए अगर आप नहीं करते हैं, क्योंकि जो साझेदारी थी वो इन दोनों की थी, जो पार्टनरशिप थी वो इन दोनों की थी। विराट का वो दिवाली वाला इंटरव्यू याद है ना कि उसने पांड्या को कहा लेट्स बिल्ड पार्टनरशिप। तो पांड्या बड़ा इंपॉर्टेंट प्लेयर है आपकी टीम का, डिसीजन उसने गलत किया है और ये चीज मेरा ख्याल है अभी काफी अरसा उसका पीछा करेगी। Cricket is a funny game, जिस तरह की शुरुआत की है मुंबई इंडियंस ने, कोई नई बात नहीं है। अक्सर IPL में वो आपको ऐसे ही शुरुआत करते नजर आते हैं और फिर उनका ग्राफ एकदम ऊपर जाता है, लेकिन तब कप्तान Rohit शर्मा होते हैं। बहुत ज्यादा गलतियां की थी Hardik Pandya ने। And by the way Pat Cummins ने आज फिर Rohit शर्मा को आउट किया। हिंदी कमेंट्री में सुन रहा था स्टार पे, तो वहां एक कमेंटेटर कह रहे थे कि शायद यहाँ पे।
आ, मौका है Rohit शर्मा के पास अपना स्कोर बराबर करने का जो पैट कमिंस ने वर्ल्ड कप में भारत के साथ किया। ओ भाई क्या बात कर रहे हैं आप, आईपीएल एक लीग है, वो देश वर्ल्ड कप का फाइनल हारा है, कोई कंपैरिजन नहीं है। हालांकि Rohit शर्मा अपना 200वां मैच खेल रहे थे आईपीएल का, उन्होंने सोचा भी नहीं होगा कि दूसरी टीम आज 277 ही लगा देगी। और पांड्या के लिए भी आज सौवां मैच था ना उनका, मेरा ख्याल पता नहीं सौवां मैच था या 100 छक्के थे। गुजरते गुजरते कोई कमेंट्री ऐसी आई थी कि Hardik Pandya 100, कोई मुझे कमेंट बॉक्स में बताए, नहीं सौवां सौवां मैच हो सकता है, बड़ा पुराना है Hardik Pandya, हाँ सौवां मैच था शायद शायद उनका भी। तो एंड उमरान मलिक, कुट पड़ी उनको आते साथ ही, और मैं बड़ा सपोर्टर हूँ उमरान मलिक का क्योंकि एक्सप्रेस फास्ट बॉलर है और भारत में आपको कोई दिखता नहीं है 150 को टच करने वाला। और ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है उमरान मलिक के पास कि पैट कमिंस से वो जितना सीख सकते हैं उतना सीखें, क्योंकि इससे बेहतर कप्तान उनको नहीं मिलेगा, क्योंकि गढ़ है फास्ट बॉलिंग का पाकिस्तान के बाद ऑस्ट्रेलिया, और ऑस्ट्रेलिया में आपको जितना वो ज़बरदस्त टीम मैन कप्तान है पैट कमिंस, वो बैक ही करेगा हमेशा उमरान मलिक को। सो उमरान मलिक को सीखना है बहुत ज़्यादा। Hyderabad से शबाज ने बड़ी अच्छी बॉलिंग की बाय the way. और जब आप बॉलिंग की बात कर रहे हैं तो मेरे ख्याल से Hardik Pandya को एक अपनी स्ट्रेटजी चेंज करने की ज़रूरत है। जसप्रीत बुमराह को नया बॉल दें, क्योंकि सारा भारत यही चाहता है कि जसप्रीत नया बॉल करे। ठीक है, जसप्रीत बुमराह से आपने आखिर वाले ओवर कराने हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये एक डिफेंसिव माइंडसेट है कि यार इसको मैं आखिर के लिए बचा के रख लूं या आखिर में बॉल डाले। आप शुरू में ही मारने की तरफ जाएं कि मैंने शुरू में अर्ली ऑन विकेट लेनी है। और जब ऑब्वियसली जसप्रीत बुमराह नया बॉल करेंगे, पहला ओवर डालेंगे, तो शायद आपके चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे विकेट्स लेने के। क्रेडिट थोड़ा सा मैं मुंबई इंडियंस को दूंगा, इतना बड़ा टोटल चेस करते हुए अगर आप फिर भी 200 क्रॉस करते हैं तो कहीं ना कहीं आपकी बैटिंग के अंदर वो एबिलिटी मौजूद है कि आप आगे जाके इस सीज़न में कुछ अच्छा कर पाएँ। मुंबई इंडियंस ने और क्या गलतियां की, पांड्या ने क्या गलतियां की कप्तानी में, आप कमेंट बॉक्स में मुझे लाजमी बता सकते हैं। एंड, uh, मोहम्मद नबी को भी यार मुंबई इंडियंस को कहीं ना कहीं, uh, डालना चाहिए। आज भी शायद खिला सकते थे इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे, बिकॉज मुंबई इंडियंस में वो मोहम्मद नबी यार I think is a very handy player, और आप उनको यूटिलाइज करें, बड़े ज़बरदस्त टच में वो हमेशा से रहते हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में, उनको बड़ा माना जाता है, बड़ा, अ, अप्रिशिएट किया जाता है उनकी क्रिकेट को। कल, अ, Rajasthan Royals versus, अ, दिल्ली कैपिटल्स है ना, हाँ जयपुर में। सो राजस्थान मेरा ख्याल है, अ, रेड हॉट फेवरेट्स हैं और दिल्ली आज तक आईपीएल में कुछ खास कर नहीं पाई। हालांकि डग आउट में रिकी पॉन्टिंग जैसा नाम जुड़ा हुआ है उनके साथ और ऋषभ पंत भी दिल्ली में वापस आए हैं, उससे भी एक्स्ट्रा बूस्ट उनको मिलना चाहिए। लेकिन राजस्थान रॉयल्स घर में संजू सैमसन आह और ट्रेंट बोल्ट ने जो पहले बॉलिंग की थी और इनको रात के टाइम, कल नाइट मैच है इनका, थोड़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी ट्रेंट बोल्ट को, और ज़्यादा मज़ा आने वाला है हमें कल वाले मैच में। तो आपको पता है उस मैच की भी वीडियो मैच के फ़ौरन बाद आएगी। अब मेरी वीडियोस इंस्टाग्राम पे आती हैं, फुरकान ज़ीरो वन थ्री मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, F U R Q A N zero one three. और यूट्यूब पे भी आपने मुझे सब्सक्राइब किया हुआ है, Muhammad Furqan Bhatti के नाम से मेरा चैनल है। अगर नहीं किया हुआ तो अभी कर लें। ये वीडियो पसंद आए आप शेयर कर सकते हैं, अपने दोस्तों को टैग कर सकते हैं। Have a very good night.